हेलो फ्रेंड्स अक्सर कहा जाता है कि जब भी कोई महिला प्रेगनेट होती है तो इसके योने में खुजली यानि इचिंग के समस्या काफी ज्यादा हो जाती है कई बार प्रेगनेट लेडी इस चीज से काफी ज्यादा परेशान भी हो जाती है लेकिन क्या आप सच में जानते हैं कि इसका कारण क्या हो सकता है आई जानते हैं मेरी आज की इस वीडियो से दोस्तों कई बार जब भी कोई महिला प्रेगनेट होती है स्पेशली पहली बार तो उसकी बॉड़ी के अंदर काफी सारे चेंजिस होते हैं क्योंकि गर्ब के अंदर एक नया गुरुण विक्सित होता है और धीरे धीरे वो और ज्यादा विक्सित होके एक बच्चे का रूप लेना शुरू करता है उसी वज़े से उसके शरीर के अंदर काफी ज्यादा बदलाब आना शुरू हो जाते हैं जिसके वज़े से यूनी में खुजली होना, सरदर्ध होना, चक्कर आना, बार बार उल्टी आना, पेट दर्ध होना, पीट दर्ध होना, कमर का दर्ध होना. ये सारी चीज़े बिल्कुल नॉर्मल है, कई बार अक्सर ऐसा माना जाता है, कि हमें प्रेगनसी के नौ महीनों के दौरान, मासे धर्म यानि की पीरिट बिल्कुल भी नहीं सताते हैं, और ये बात सच भी है, और ऐसा भी कहा जाता है, कि पीरिट ना हो तो चरता है, लेकिन कि समय पे पीरिट जारा दर्ड हर महिला को सताता ही है, भले ही डिलेवरी के बाद कितनी भी ब्लीडिंग क्यों न हो, इसलिए प्रेगनसी के दौरान भी पीरिट ना होने की वज़े से भी पीरिट का दर्ड उतना ही होता है, जिसकी वज़े से अक्सर योनी में खुझली की समस्यां हो जाती है लेकिन अगर आपकी योनी में प्रेगनसी के दोरान कुछ ज्यादा ही प्रॉब्लम हो रही है कुछ ज्यादा ही इचिक हो रही है तो आपको डॉक्टर से संबर्ख जरूर करना चाहिए इस वीडियो को देखिए और अपने व्यूस को हमार साथ शेयर करिए मेरी ब्यूटी और हैल्स से रिलेटिड वीडियो को देखने के लिए यूट्यूब पर लाइक शेयर और सबस्क्राइब कीजिए